नमस्कार दोस्तों, मैं प्रवीण वाजपेयी आप सभी का A2Z Healthgyan पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम कुछ किडनी के विषय में बातचीत करेंगे। किडनी के क्या लक्षण होते हैं जिनको हम समझ के, देख के और ये कह सकते हैं कि हमारी kidney failure के चांस बढ़ रहे हैं, क्योंकि किडनी बॉडी का ऐसा एक पार्ट होता है जो कम से कम 70% डैमेज होने के बाद ही हमें एहसास कराता है। लेकिन कुछ ऐसे इंडिकेट होते हैं जिनको समय रहते हम अगर उसको देख लें, पहचान लें, तो हम उसकी तरफ ये समझ सकते हैं कि ये kidney failure के कुछ चांस दिखाई पड़ रहे हैं। उसी के बारे में 10 ऐसे संकेत आपको बताएंगे जो हमारे साथ होता है लेकिन हम अनदेखा करते हैं। उन अनदेखा करने के कारण ही हमारी kidney failure 70% से 90% पहुंच जाती है। क्योंकि kidney failure के दो मूल कारण होते हैं। नंबर एक कारण होता है बीपी और दूसरा कारण होता है शुगर। ये दोनों जब हमारी बॉडी में हाई होते हैं तो हमारी किडनी को सबसे पहले इफेक्ट करते हैं और किडनी का संतुलन और किडनी को सही करने के लिए हमें बीपी और शुगर दोनों संतुलित करने चाहिए। इसलिए आज हम आप लोगों को 10 संकेत बताते हैं जिनको पहचान के आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं और समझ सकते हैं कि हमारी किडनी स्वस्थ है या डैमेज है। नंबर एक, पेशाब करने में आपको दर्द होना या जलन होना, अगर ऐसा आपको हो रहा है तो इसका एक कारण kidney failure भी हो सकता है। नंबर दो, कमर के ऊपर दाएं और बाएं तरफ दोनों तरफ बैक साइड में आपके दर्द हो सकता है, सूजन भी हो सकती है, ये दूसरा कारण है। तीसरा कारण, आपके पेशाब में रुकावट हो सकती है, पेशाब रुक रुक के आ सकती है, kidney failure का ये भी एक कारण होता है। नंबर चार, सोने के बाद अगर रात में आपको दो बार से अधिक पेशाब आ रही है तब भी kidney failure के चांस बढ़ते हैं। नंबर पाँच, पैरों में सूजन होती है, अगर आपके सुबह उठते हैं और पैरों में सूजन लगती है या ऐसे भी आपके पैरों में लगातार सूजन बनी हुई है तो ये kidney failure के लक्षण हैं। नंबर छः, मुंह और आंखों के पास सुबह उठने के बाद सूजन होती है। दोस्तों, कभी-कभी बहुत लोगों में आपको लक्षण दिखते हैं कि उठने के बाद किसी का चेहरा, आंखों के नीचे, मुंह में स्वेलिंग रहती है, तो ये आप समझिए उनको ये एक कारण kidney failure का भी हो सकता है। नंबर सात, त्वचा संबंधी समस्याएं हो सकती हैं, आपको एलर्जी हो सकती है, दांत हो सकता है और भी तरह तरह के आपको दाने हो सकते हैं, तो ये भी एक किडनी की समस्या के द्वारा ही होता है। नंबर आठ, अचानक आपका वजन घटता या बढ़ता है, अगर ऐसा आप महसूस कर रहे हैं तब भी आपको किडनी के खराब होने के लक्षण आप समझेंगे। नंबर नौ, पेट से जुड़ी तकलीफें आपको हो सकती हैं। किडनी में अगर समस्या है तो अन्य समस्याएं पेट से जुड़ी हो सकती हैं। आपको पेट दर्द भी हो सकता है, पलटी भी हो सकती है, आपको पेन भी हो सकता है, गैस्ट्रिक भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए पेट से जुड़ी समस्याएं अगर आपको हैं तो एक बार किडनी की जांच अवश्य कराएं। नंबर दस, पेशाब में झाग या बदबू आती है, मेजर कारण होता है। अगर आपके पेशाब कर रहे हैं और उसमें झाग बन रहा है और उसमें स्मेल आती है गंदी तरह की, तो ये भी आपके kidney failure के चांस होते हैं। तो इन दस चीज़ों पे गौर करिए। अगर आपको इन दस लक्षण दिखते हैं तो आप सबसे पहले अपनी किडनी की जांच कराएंगे और अपने बीपी और शुगर को संतुलित रखेंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ कई, तब तक के लिए विदा लेते हैं। नमस्कार, आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें।